नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में, जिसका आपको इंतजार था कि पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी का आंसर की कब आएगा और Cut Off सर आप लोग बता दीजिए कि Cut Off क्या जाने वाला है, ताकि आगे के जो स्टेप हैं, जो इंटरव्यू है उसकी तैयारी की जाए। तो केवीएस ने खुद अपनी वेबसाइट पर जो आंसर की है, जो बारह तारीख से आपके एग्जाम हुए थे और एक तारीख तक चले हैं, एक मार्च तक, बारह दो दो हज़ार तेईस से लेकर एक मार्च दो हज़ार तेईस तक जो पीजीटी, टीजीटी और पीआरटी के जो एग्जाम है उनकी आंसर की या रिस्पॉन्स की जिसको बोला जाए वो आपकी वेबसाइट पर आ चुका है। काफी बच्चे बोल रहे हैं सर कैसे देखा जाए, अभी वेबसाइट थोड़ी सी स्लो चल रही है, आप लोग थोड़ा रुक रुक के करना, आपके आंसर की दिख जाएंगे। हाँ, इसमें यह बोला गया है कि जो आंसर की आई है, अगर इसमें आपको कोई क्वेश्चन में आपत्ति होती है तो आप आपत्ति दर्ज कर सकते हैं और इसका जो लास्ट डेट है आपको जो आपत्ति दर्ज करने का वो दस मार्च है, ये ध्यान रखिएगा। किसी क्वेश्चन पे आपको लगता है कि मेरा सही है, आयोग का गलत है, उसके प्रमाण के साथ और एक हजार रुपया पर क्वेश्चन आपको उस चैलेंज पर देना पड़ेगा जो आप अपने क्रेडिट या डेबिट कार्ड से कटा सकते हो। ठीक है, तो अभी आपको देखना कहां से, देखो केंद्रीय विद्यालय की साइट खोलना है आपको। जब केंद्रीय विद्यालय की आप साइट खोलोगे, यहां पर देखो ये केंद्रीय विद्यालय की साइट है और यहां पर आपको नोटिस आ रहा है। तो नोटिस में यही लिखा है कि जो ये एग्जाम हुआ है बारह से लेकर एक मार्च तक KVS, पीजीटी, टीजीटी और पीआरटी के आंसर की जो है वो आ गए हैं। उसके बाद से यहां पे जब जाओगे तो यहां बोला है click for download attempt question paper, जो आपने क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट किया है for the post of T G T and P R T, T G T and P R T का आंसर की आपको देखना है तो आप यहां पर जाके देखिए, हाँ टीजीटी और पीआरटी का जब आंसर की देखना है तो आप यहां से देख सकते हो। ऐसे दो लिंक खुलेगा जिसमें आपको एक आपको यहां दिया गया है कि एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड के थ्रू आप देख सकते हो, दूसरा आपका एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ के थ्रू कर सकते हो। कोई ऑप्शन आप चूज करिए, उसके थ्रू आप जो है क्या कर सकते हो, अपनी रिस्पॉन्स की देख सकते हो। और उसमें अगर आपको कोई आपत्ति है, देखिए यहां पर आ गया, आप अपना एप्लीकेशन नंबर डालोगे, पासवर्ड डालोगे, ये पिन डालोगे और साइन इन करोगे तो आपका आंसर की थोड़ा टाइम लगेगा, वो डाउनलोड होकर आ जाएगा। उसमें आप देख लेना कि आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं जितने भी टीजीटी पीजीटी वाले हैं। और जो बच्चे पीआरटी का हमसे Cut Off पूछ रहे थे कि सर पीआरटी का Cut Off क्या होगा, कि हम इंटरव्यू की तैयारी करें या ना करें, अगले स्टेप की तैयारी करें या ना करें, तो ये ध्यान रखना पीआरटी वाले बच्चों के लिए जिनको ये चाहिए कि Cut Off क्या हो सकती है, तो वो अपने आंसर की देखने के बाद जो स्कोर आपके बन रहे हैं, आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक प्रोवाइड किया जाएगा, जो फॉर्म होगा एक google form होगा, जिसमें आपको अपने करेक्ट अपना नाम, ईमेल आईडी, नंबर और साथ ही साथ आपका मार्क्स कितना है, वो कहीं भी आपका जो डेटा है पर्सनल डेटा शेयर नहीं किया जाएगा, वो pariksha plus टीम तक रहेगा। जो आपके मार्क्स होंगे, कितने आपने सही किया है, वो मार्क्स आप जरूर बताइएगा हमें, ताकि हम एग्जैक्ट Cut Off आपको बता सकें। तो आपको मार्क्स आपको बताना है कि आपके कितने मार्क्स आंसर की मिलाने के बाद बन रहे हैं। तो होली के बाद जैसे हम आएंगे, मतलब आपको आठ तारीख तक, दस तारीख तक तो आपका चैलेंज ही देना है, मतलब आंसर की देख सकते हो आप दस तारीख तक। उसके बाद से दस या ग्यारह जैसे जितना डेटा आपका आ जाएगा हमारे पास, उतने ही सही Cut Off हम बता पाएंगे कि आखिर पीआरटी के लिए सेकंड इंटरव्यू के लिए कितना Cut Off जा सकता है। तो ये सभी लोग एक ध्यान रखिएगा कि अपने अपने मार्क्स जरूर फिल करिएगा, कुछ करना नहीं है, आपको फॉर्म ओपन करना है, जो जो उसमें पूछा है जाएगा वो वो फिल करके आप सबमिट कर दीजिएगा, डेटा हमारे पास आ जाएगा। जैसे आपके डेटा कलेक्ट हो जाएंगे हम एक Cut Off की वीडियो बनाएंगे पूरी एनालिसिस के साथ, और ऑलमोस्ट वही आपकी Cut Off कहीं ना कहीं जाएगी और उसके ऊपर वाले बच्चे जो होंगे वो अपने अगले स्टेप की तैयारी शुरू कर सकते हैं। तो सभी को कोई दिक्कत है, कोई समस्या अगर हो रही है आंसर की देखने में तो जरूर कमेंट से बताइएगा। अभी थोड़ी साइट स्लो चल रही है, उससे परेशान नहीं होना है। साइट ओपन करिए, तुरंत फ्रंट पे ही लिंक दिया, वहां पे क्लिक करिए और एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड डाल के अपने अपने आंसर की आप लोग देख सकते हो। कोई समस्या हो तो जरूर आप लोग पिंग करिएगा कमेंट में। इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।